पर रात में Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज का vlog बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अभी रात का टाइम हो रहा है और अराउंड दस बजे के आसपास का मैं अपना vlog स्टार्ट कर रही हूँ। अगर आपको मेरा ये vlog अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैं आपको कुछ सामान अभी दिख रहा होगा तो ये सब अभी ये देखिए मैंने बैग में अभी वैसे ही रखा हुआ है। ये डायपर वगैरह थे प्रीशा के और यहाँ पर ये मेरी ड्रेस थी, वो प्रीशा की ड्रेस है। तो हम लोग अभी कहीं जाने वाले हैं, जैसे कि आपको टाइटल और थंबनेल में समझ में आ गया होगा। हम लोग अभी देखिए मॉर्निंग में सुबह सुबह, अब ये सुबह का टाइम था और कल रात में मैंने बस थोड़ा सा ही vlog शूट किया था क्योंकि मैं तैयारी कर रही थी सुबह जाने के लिए। और हम लोग अभी कन्नौज जा रहे हैं और वो आप vlog में बने रहिए, आपको आगे पता चलेगा कि हम क्यों मतलब जा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए अभी आ, मतलब आ, मैं उन लोगों का वेट कर रही थी क्योंकि अभी ना वो लोग, मैं अब जैसे मैंने बताया कि मैं अपनी मम्मी के घर पर हूँ, तो ये देखिए थोड़ी देर बाद ही ये लोग आ जाते हैं। तो ये भी आ गए थे और अनुराग जी भी आ गए थे। और अभी हम लोग मतलब क्योंकि थोड़ा लेट हो रहा था तो मैंने ज़्यादा कुछ शूट नहीं किया। मैं यहाँ पर देखिए गाड़ी में बैठ गई हूँ और क्योंकि थोड़ा टाइम लगेगा Delhi से कन्नौज का जो रास्ता है अराउंड छः से सात घंटे मतलब नॉर्मली लग जाता है। तो यहाँ पर देखिए हम जितने जल्दी हो सकता था ना तो हम निकलने की कोशिश कर रहे थे। और फाइनली यहाँ पर अभी हम देखिए निकल चुके थे। और रास्ते में मैंने ये थोड़ा बहुत जो भी मैंने vlog शूट किया, एक्चुअली बहुत ही हेक्टिक सफ़र था। हेक्टिक तो कुछ नहीं, थोड़ा कंफर्टेबल भी था, लेकिन थोड़ा बैठे बैठे थोड़ा ज़्यादा टाइम हो गया था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं विंडो के साइड में मैंने ये टॉल लगाया हुआ है। एक्चुअली प्रीशा की ना ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आ रही थी और मैं जैसे कि लेफ़्ट साइड में बैठी थी तो प्रीशा सो रही थी तो उसके फेस पे डायरेक्ट सनलाइट थी, तो इसलिए मैंने उसको अपने दुपट्टे से थोड़ा सा कवर कर लिया था। गाड़ी में तो एसी चल रहा था तो इतनी गर्मी नहीं लग रही थी, बट थोड़ी सनलाइट की वजह से प्रॉब्लम हो रही थी, बट अभी ठीक है। और यहाँ पर मतलब हम सोच रहे थे कि बहुत ही जल्दी जितना हो सके, क्योंकि बहुत ही लंबा सफ़र था, अराउंड हमें आ, मतलब आठ घंटे से ज़्यादा का टाइम लग गया था पहुँचने में। तो यहाँ पर ये देखिए अभी हम नोएडा में एंटर कर रहे थे और हम सोच रहे थे कि Delhi, नोएडा और जितनी भी मतलब ये थोड़ा आसपास का एरिया था यहाँ पर थोड़ा जाम मिलने का डर था, तो क्योंकि जितना ज़्यादा जाम मिलता फिर उतना ही हम लेट होते चले जाते। और हमने रास्ते में भी हम बहुत ही कम मतलब रुके थे, क्योंकि क्या था ना कि ज़्यादा रुकने से फिर ऑटोमेटिकली लेट होता चला जाता है, तो इसलिए हमने थोड़ा कम कोशिश की रुकने की, क्योंकि ऑलमोस्ट जो भी खाने पीने का सामान था सब हमने गाड़ी में ही रखा हुआ था। और रास्ते में ये टॉल जो थे, काफ़ी सारे टॉल पड़े थे रास्ते में, मतलब आने में भी और जाने में भी इतने ज़्यादा टॉल थे कि मैं बता नहीं सकती। और यहाँ पर ये देखिए अभी थोड़ा सा मैंने विंडो डाउन कर ली है।
क्योंकि आ, मतलब गाड़ी बहुत चिल्ड हो गई थी और प्रीशा उठ गई थी तो मैंने सोचा कि क्योंकि अब ये ना फेस मतलब मैंने इसका पहले कवर किया हुआ था तो ये इसको ना थोड़ा ठंडा टाइप का मुझे लग रहा था कि इसको ठंड लग गई थी। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी विंडो अभी ऑन कर ली थी और मतलब यहाँ पर इतनी तेज़ हवा चल रही थी क्योंकि अभी हम बहुत ही स्पीड से जा रहे थे और ये देखिए प्रीशा को। और अभी ये सो के उठी है तो इसे काफ़ी मज़ा आ रहा था, इसे बहुत ही अच्छा लग रहा था और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैं यहाँ पे प्रीशा को कैमरा दिखा रही थी बट ये ना मतलब उधर देख ही नहीं रही थी। तो यहाँ पर मतलब इतना गर्मी थी, थोड़ा लू टाइप का भी लग रहा था। और यहाँ पर ये अभी जो देख पा रहे हैं ना आप, ये अभी हम लोग आगरा एक्सप्रेस वे पे हैं। तो अभी आगे मतलब जैसे बहुत ही ज़्यादा गर्मी तो थी ही और रास्ते में ना मतलब जैसे कहीं रुकने का ऐसा कुछ था नहीं। बहुत ही दूर दूर जाके मतलब बने हुए थे, जैसे पेट्रोल पंप के आसपास कहीं या कैफ़े बने हुए थे। तो वहाँ पे क्या था कि गाड़ी पहले पार्क करो, फिर वहाँ पर जाने में और आने मतलब आधा घंटा अगर आप कहीं रुकते हैं तो पंद्रह से बीस मिनट तो आपके कहीं नहीं गए। तो हम लोग ज़्यादा नहीं रुके थे, आठ घंटे में हम शायद दो से तीन बार ही रुके थे और हम लोग कंटिन्यू मतलब चल रहे थे। तो यहाँ पे देखिए एकदम खाली खाली हाईवे था और प्रीशा फिर दोबारा सो गई थी क्योंकि रास्ते भरना आठ घंटे में मतलब आप क्या मतलब शूट करने में ना कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था क्योंकि आठ घंटे हमें गाड़ी में बैठना था। तो मैंने जितना भी हो सका गाड़ी में ही अपना ये जो vlog है थोड़ा मतलब इसमें बनाया। और ये प्रीशा मतलब दोबारा ये सो गई थी। और यहाँ पर ना ये जो आप रेड कलर का ये प्रीशा के जो नीचे मैंने लगाया हुआ था तो ये थोड़ा कंफर्टेबल पोजीशन में इस पर सो गई थी। तो गाड़ी ज़्यादा मतलब इसको आ, मतलब हिल नहीं रही थी तो इसलिए इसको थोड़ा ठीक मतलब ये सो गई थी। और अभी देखिए मैं आपसे फिर से एक घंटे बाद मिल रही हूँ, ये फिर से उठ गई थी। और अब हमने यहाँ पे रास्ते में ना एक्चुअली रास्ता पूछने के लिए गाड़ी रोकी थी तो फिर मेरे को थोड़े चिप्स वगैरह लेने थे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने ले लिए हैं और अभी हम लोग यहाँ पे 10 से 15 मिनट रुकते हैं क्योंकि हमें ना थोड़ा सा जगह का प्रॉब्लम हो रही थी। हमें समझ नहीं आ रहा था कि हमें लेफ़्ट या राइट किधर से जाना था, तो हमने सोचा कि एक बार किसी से पूछ लेते हैं। तो हमने थोड़ा सा यहाँ पे रेस्ट भी कर लिया। और यहाँ पर मतलब बहुत ही ज़्यादा गर्मी बहुत ज़्यादा थी और बैठे-बैठे ना हालत एकदम ख़राब हो गई थी। मतलब वैसे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही थी, लेकिन बस ये था कि सोच रहे थे कि जल्दी से आ जाए, जल्दी से आ जाए, क्योंकि ना बहुत ही लंबा सफ़र था। आठ घंटे हमें नेट मतलब एट आवर्स लग गए थे। और हम मॉर्निंग में निकले थे अराउंड आठ बजे के आसपास और हमें पहुंचते पहुंचते रात के साढ़े आठ का टाइम हो गया था, मतलब हमें इतना ज़्यादा टाइम हो गया था। और सर का भी बार बार फ़ोन आ रहा था क्योंकि वो बार बार पूछ रहे थे, हम एक्चुअली जा रहे थे जहाँ पर, तो वहाँ से भी हमें बार बार फ़ोन आ रहा था कि कहाँ पर पहुँचे आप लोग, कहाँ पर पहुँचे। तो यहाँ पर देखिए प्रीशा के मैं टॉयज़ वगैरह भी लेके आई थी क्योंकि इसको कुछ ना कुछ बिज़ी रखना था। क्यों वैसे तो ये बिल्कुल भी नहीं रोई थी, ये एट आवर्स में एक बार भी नहीं रोई।
और मतलब ये या तो सो गई या तो फिर ये खेलती रही, मतलब इसने बिल्कुल भी तंग नहीं किया। और जो इसका ये टॉय था, एलिफेंट था एक्चुअली ये, तो ये एलिफेंट शेप में, तो वो उसी को बस कुछ भी लेती है तो सीधा माउथ में डालने की कोशिश करती है, तो फिर मैंने इसे ले लिया था। और अभी देखिए हमें यहाँ से रास्ता पूछने के बाद अभी हम आगे की तरफ मतलब चल रहे हैं। और यहाँ से मतलब ये था कि हम, मैं तो सिर्फ क्या था ना कि बोर्ड जो सामने में लगा रहता है तो वही मैं देख रही थी कि अभी कितना डिस्टेंस रह गया, अभी कितना डिस्टेंस रह गया, क्योंकि अ, मेरे पास कोई ऐसा मैंने मैप नहीं लगाया हुआ था, तो उन लोगों को तो पता था। तो अभी यहाँ से देखिए, यहाँ से ना लखनऊ एक्सप्रेसवे स्टार्ट हो रहा है। तो अभी जो हम जिससे आ रहे थे वो आगरा एक्सप्रेसवे था, तो वो अभी हमने कंप्लीट कर लिया था। तो अभी यहाँ से हम अ, ये लखनऊ एक्सप्रेसवे पे जा रहे थे। तो मैंने इसके बारे में सिर्फ सुना था टीवी में, न्यूज़ में, या मैंने बहुत बार सुना था कि अ, लखनऊ एक्सप्रेसवे ऐसा है वैसा है, बट आज मैं इस पे मतलब खुद मतलब जा रही थी। तो चलिए मैं आपको भी दिखाती हूँ मतलब ये मुझे कैसा लगा। और मुझे तो रियली बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगा। और इसका जो नाइट व्यू था ना वो मैं आपको बाद में आगे दिखाऊंगी vlog में, तो वो तो मुझे और भी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि दिन में थोड़ा सा लाइटिंग वगैरह मतलब नहीं थी, लेकिन हमें पहुंचते पहुंचते रात हो गई थी। तो जो इसका नाइट व्यू था वो तो बहुत ही ज़्यादा औसम था। और मतलब ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, और मतलब इसके चारों तरफ ना मतलब दोनों साइड तो बहुत अच्छा था ही, और इसके जो और आसपास का एरिया भी था वो काफ़ी सारे इसमें पेड़ वगैरह थे, काफ़ी ग्रीनरी थी और मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनाया हुआ था। और इसमें ना बीच बीच में रुकने के लिए भी कैफ़े वगैरह भी थे इस एक्सप्रेसवे पे, तो मतलब ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा। और जैसे आप देख पा रहे हैं थोड़ा डिज़ाइन, थोड़ा इसका मतलब आप लुक देख पा रहे हैं, इसका जो स्ट्रीट लाइट है उसको थोड़ा कर्व करके बनाया हुआ था, तो इसको बहुत अच्छा सा लुक दे रहा था। और ये बहुत ही ज़्यादा मतलब चौड़ा एक्सप्रेसवे था और काफ़ी मतलब इस पर अच्छा लग रहा था। गाड़ी में मतलब लग ही नहीं रहा था कि ज़्यादा, जैसे गाड़ी हिल नहीं रही थी, गाड़ी का सस्पेंशन मतलब नहीं ख़राब था, तो ये मतलब मुझे ठीक लग रहा था। मुझे लग रहा था कि काफ़ी मतलब ये स्मूथ हाईवे था और काफ़ी हम अच्छे से मतलब जा रहे थे। इवन प्रीशा जो लेटी हुई थी ना, तो मुझे लगता मतलब जैसे सोच रही थी कि प्रीशा को एकदम से मतलब जैसे झटका लगेगा तो आगे गिरना जाए, क्योंकि वो लेटी हुई थी। बट एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि इसको गिरने जैसी नौबत आए, वो आराम से मतलब लेटी हुई थी गाड़ी की सीट पर ही। और कभी मैं उसे गोद में उठा रही थी, कभी मैं उसको नीचे लिटा देती थी, क्योंकि काफ़ी लंबा जैसे मैंने बताया कि सफ़र था। तो अभी ये फिर से सो गई थी। और प्रीशा क्या कर रही थी ना कि बार बार उठती थी, खेलती थी, दूध पीती थी और फिर से सो जाती थी। बट ये एक बार भी नहीं रोई, तो ये सबसे अच्छी बात थी। और अभी यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा ना शाम का टाइम हो चला था, तो अभी बस यहाँ पर ये था कि अंधेरा, हमने सोचा था कि एक्चुअली क्या था कि बार बार ना वहाँ से फ़ोन आ रहा था, वहाँ पे आ, मतलब कुछ और प्लान भी था कि हम लोग अगर टाइम से पहुँच जाते अराउंड पाँच बजे के आसपास, तो वहाँ पर ना कुछ और प्लान भी सर ने किया हुआ था। एक्चुअली हम लोग सर से मिलने जा रहे हैं, वो मैं आपको vlog में अभी आगे बताऊँगी।
तो आ, सर का काफ़ी ज़्यादा कुछ प्लान था कि अगर हम पाँच बजे आते तो थोड़ा पिकनिक टाइप का सर ने प्लान किया हुआ था। बट हम थोड़ा मतलब लेट हो गए थे और हम लोग आठ साढ़े आठ बजे करीब पहुँचे थे। तो अभी फ़िलहाल देखिए हम लोग सैफई मैनपुरी मतलब हम क्रॉस कर रहे हैं। और ये पूरा आप जो देख रहे हैं ये लक, आगरा एक्सप्रेस वे नहीं है, ये लखनऊ एक्सप्रेस वे है। तो यहाँ पर देखिए कितना ये खूबसूरत लग रहा है। मैं थोड़ा सा इसको ना जूम करके आपको दिखा रही हूँ। और ये जो आप देख रहे हैं दोनों साइड में ये स्ट्रीट लाइट है। और थोड़ा सा ना थोड़ा स्टाइलिश मुझे लग रही थी क्योंकि अदरवाइज़ थोड़ा सीधा ही होता है ये स्ट्रीट लाइट, बट ये थोड़ा सा कर्व में थी तो काफ़ी सुंदर लग रही थी। और अभी शाम का टाइम मतलब मैंने जैसे बताया कि धीरे धीरे हो रहा था और अंधेरा भी थोड़ा थोड़ा मुझे मतलब लग रहा था कि अंधेरा भी हो रहा है। तो हम सोच रहे थे कि रात होने से पहले मतलब पहुंच जाएं, क्योंकि फिर रात में क्या था कि अभी तो हाईवे था, फिर आ, मतलब जहाँ हमें जाना था तो वहाँ पर थोड़ा सा मुझे मतलब हम सोच रहे थे कि आ, शायद हो सकता है लाइट की प्रॉब्लम हो या कच्चा रास्ता हो या जो भी है, तो इसलिए अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी हाईवे पर, बट हम सोच रहे थे कि टाइम से ही चले जाएं। और फिर फ़ोन भी बार बार आ रहा था जैसे मैंने बताया, तो क्योंकि वैसे तो हमें पता था कि हम इतना जो हमें टाइम बताया गया था हम उतने बजे नहीं पहुंच पाएंगे, तो वो हमारा जो पिकनिक का प्लान था वो तो कैंसिल ही होने वाला था। बट फिर भी आ, हम कोशिश तो कर ही रहे थे। एक्चुअली क्या था कि हम थोड़ा बीच बीच में दो तीन बार रुके भी थे, तो अब देखिए कम्प्लीटली मतलब बिल्कुल अंधेरा जैसे हो ही गया था। और ये थोड़ा अब यहाँ पे ना लाइटिंग मतलब एक्सप्रेस वे पे थोड़ा सा लाइटिंग हो गई थी। और अभी जैसे जैसे और ज़्यादा अंधेरा होगा तो यहाँ पे ना और ज़्यादा लाइटिंग हो जाती है, तो ये नाइट का व्यू तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और गाड़ी में देखिए आठ घंटे हम लोग बैठे थे, तो आठ घंटे में मैंने थोड़ा बहुत जो भी vlog शूट किया तो बस मैं यही सब आपको दिखा सकती थी, इसके अलावा तो कुछ था नहीं। तो मैंने फिर सोचा कि चलिए मैं आठ घंटे जब जा रही हूँ तो मैं यही आपको दिखा देती हूँ। और यहाँ से अभी हम लोग मतलब एक्चुअली सर का फ़ोन आया था तो उन्होंने बोला था कि हाईवे पर ना नंबर्स लिखे हुए थे, तो हमें 193 से कट लेना था। एक्चुअली हम लोग kannauj जा रहे हैं, तो 193 से अगर हमें कट लेना था तो सीधा वो kannauj की तरफ ही जाता है हाईवे से। मतलब ये जो एक्सप्रेस वे है यहाँ से सिर्फ 10 से 12 किलोमीटर था, तो हमें यहीं से ही मतलब ये अभी लेफ़्ट लेना था। तो यहाँ पे देखिए आप साइन भी देख पा रहे होंगे। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा अभी टाइम था, तो क्योंकि हमने सोचा कि यहाँ से हमें लेफ़्ट लेना है, लेकिन अभी फिर हमने दोबारा कंफर्म किया तो सर ने बोला कि नहीं 193 आगे कट है, क्योंकि हमें ना नंबर लिखे हुए थे पूरे हाईवे पे वन से लेके और आगे तक, तो हमें तो पता नहीं कहाँ तक थे, मतलब मुझे नहीं पता, लेकिन हमें 193 जहाँ पर लिखा था वहीं से हमें कट लेना था। तो वहाँ पे एक्चुअली बना भी हुआ है, वो kannauj के लिए ही था। तो ये देखिए पूरा ये रात का व्यू था और अभी हमें थोड़ा सा और मतलब आगे जाना था। तो ये व्यू मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था और मतलब ना ऐसा लग रहा था जैसे दोनों तरफ ना जैसे मोती टाइप से रोड के अगर मतलब रोड पे कोई भी जैसे कई बार ऐसी टाइम भी आता था कि रोड के दोनों साइड में मतलब हमें एक जो ये लाइटें लगी थी रोड पे ना कोई भी गाड़ी नहीं थी और हम इतनी स्पीड से जा रहे थे तो हमें ऐसा लग रहा था कि रोड के दोनों साइड पे ना जैसे कोई दिए या कोई कैंडल जला रखा हो या तो बहुत सुंदर जैसे मोती टाइप से होता है। तो मतलब बहुत ही अच्छा लग रहा था। स्ट्रीट लाइट तो मतलब यहाँ पर नहीं थी, लेकिन यहाँ पे रोड पे ही इतनी ज़्यादा लाइट लगाई हुई थी ना तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर ये दिखने में लग रहा था। और सही बताऊँ तो मुझे दिन से ज़्यादा मज़ा जो अभी यहाँ पर आ रहा था, क्योंकि शाम का टाइम भी अच्छा हो गया था, थोड़ा धूप भी नहीं थी और गर्मी भी नहीं थी और रात में जैसे लाइटिंग वगैरह भी हो जाती है तो फिर कहीं जाते हैं तो फिर मतलब एक अलग ही थोड़ा सा अच्छा लगता है। अब जितना थोड़ा हमें हेक्टिक लग रहा था, अब वो सारा मतलब हम जितने जितने पास आते जा रहे थे तो यहाँ पर देखिए आप ऊपर देख पा रहे होंगे कन्नौज लिखा हुआ था। एक्चुअली पता है क्या कि कन्नौज ना बार बार लिखा हुआ आ रहा था कि कन्नौज आने वाला है, कन्नौज आने वाला है, लेकिन वो आ ही नहीं रहा था। यहाँ पर देखिए हम लोग हरदोई, कानपुर और ये सब चीज़ें आप रास्ते में मतलब ये सब लिखा हुआ था। और बस ये था कि अभी यहाँ पर देखिए एक किलोमीटर रह गया था कन्नौज और हम लोग अभी लखनऊ एक्सप्रेसवे पर हैं। और अभी बस ये 193 जो कट था वो आने ही वाला था। अभी 192 मतलब चला गया था और यहाँ पर ये देखिए हमने यहाँ से लेफ़्ट लेके अब यहाँ से हम एग्ज़िट कर रहे हैं। और क्योंकि हम टोल पे एक्सप्रेस वे था तो वहाँ पे टोल देना पड़ा तो यहाँ से हमने एग्ज़िट करके और अब हम बिल्कुल कन्नौज में एंटर कर चुके तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, हम लोग कन्नौज जा रहे हैं सर से मिलने, क्योंकि सर कन्नौज के ही एसडीएम हैं। मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको उनसे मिलवाऊंगी, तब तक के लिए thank.